चलिए एक और पेपर हमारा बीकॉम प्रोग्राम का, काफी बच्चों का डिमांड था कि सर बीकॉम प्रोग्राम का जो रेगुलर में पेपर आया हुआ है ना उसको सॉल्यूशन कर दे, तो उसका पूरा सॉल्व कर दिया। मैं कहूँगा ऑनर्स से टफ आया था प्रोग्राम का पेपर। सिंपल सी बात है सर, क्वेश्चन पहला, कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे नहीं किए हुए हैं, सारे सवाल लगभग लगभग टेन ईयर से ही थे। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन का ए पार्ट, वन का ए पार्ट, यहाँ पे एन्युटी वाला क्वेश्चन आया था। सॉल्यूशन के लिए सिर्फ ये है, तो आप सॉल्यूशन देखते जाइए, आगे हम चलते जाएंगे। इसके बाद आए थे सर क्वेश्चन नंबर टू, ये भी आया हुआ था, टेन ईयर के अंदर भी ये सवाल है और बुक के अंदर भी था आरपी रस्तोगी के। तो ये क्वेश्चन नंबर टू आया हुआ था, पूरा था ये, और ये पूरा मजे की बात है, ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आया था क्वेश्चन नंबर टू। तो वन में भी आपके प्रैक्टिकल था, टू में भी प्रैक्टिकल था। क्वेश्चन नंबर टू का बी पार्ट, ये भी कैपिटल बजटिंग था, टू का बी पार्ट, ये रहा आपके सामने क्वेश्चन सर, टू का बी पार्ट। और इसके अंदर एक चीज ना एग्जामिनर ने कंफ्यूजन करने के लिए ये इतने सारे रेट दे दिए, इसका कोई रोल नहीं था वैसे हालांकि। तो उसी के हिसाब से मैंने कैलकुलेशन क्या किया सर, पांच साल का। और इसमें ध्यान देने वाली बात है ना, आपको कैश इनफ्लो दे रखा है, कैश इनफ्लो, ये बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि कैश इनफ्लो जब दे रखा हो तो हमें डेप्रीशिएशन वगैरह का कुछ भी नहीं करना होता, तो सीधा इनफ्लो लेके मैंने यहाँ पे करके दिखाया। ये इसमें की पॉइंट रखा था एग्जामिनर ने। सर क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं हम कौन सा, थ्री पे। सर टू भी हो गया हमारा, वन भी हो गया, टू भी हो गया, थ्री, थ्री का B part sir increase EPS, तो इसके दोनों एग्जिस्टिंग और, और आपका ये दोनों मैंने कर दिया है। और ये आपको बहुत सिंपल था, आपको पता होगा कैसे इंक्रीज करना है। क्वेश्चन में कहा था कि इंक्रीज कर देंगे हम कि परसेंटेज इंक्रीज अगर टेन परसेंट सेल्स, तो देखिए टेन परसेंट सेल्स को हमने यहाँ पे एक्सपेक्टेड इंक्रीज किया हुआ है और उसके हिसाब से किसको करना था, सेल्स इंक्रीज। तो सेल्स इंक्रीज करिएगा, पूरा टेबल बनाइएगा। देखिए मैंने यहाँ वर्क सॉल्यूशन देखिए आप, आ, ये थोड़ा सॉल्यूशन ऊपर नीचे है, हाँ ठीक है सर, ये सॉल्यूशन यहाँ है और ये यहाँ है, इसको ठीक कर देता हूँ, ठीक है। तो सर सेल्स इंक्रीज करना था टेन परसेंट, तो तीन लाख का तीन तीस हो गया, पंद्रह, और ये अब हमारा पूरा ठीक है इसके नीचे। और ये क्वेश्चन था। अगले पॉइंट पे चलते हैं सर, एक ये क्वेश्चन था हमारा, इसके अंदर मैं बोलूँ ना, इस सवाल में हालांकि पूछा गया है मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू दोनों से बताएं, बट मैं यहाँ पे कहूंगा दोनों से आंसर सेम आएगा, आप एक से कर लीजिएगा। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है डब्ल्यू ए सी सी का, weighted average cost of capital. Again मैं इस वीडियो में भी बोलूंगा कि सर आपका, आपका डब्ल्यू ए सी सी चाहे कॉस्ट ऑफ कैपिटल हो, वहां पे आप हमेशा जो एनपी लेंगे ना, आप केडी और केपी निकालते समय पे या केई निकालते समय पे वो नेट प्रोसीड्स जो लेंगे ना वो मार्केट प्राइस ही लेंगे। मार्केट प्राइस अगर गिवन है, मार्केट प्राइस नहीं गिवन तो बुक वैल्यू लेंगे। रिवीजन वीडियो को देखिए, उसके अंदर मैंने इसका डिस्कस किया हुआ है। इनफैक्ट पहले वाले वीडियो में रह गया था थोड़ा, वो बच्चे परेशान हो रहे थे।
सर अगला क्वेश्चन हमारा क्या है सर? अगला क्वेश्चन और हमारा क्वेश्चन फोर का बी, जिसके अंदर लीवर्ड अनलीवर्ड के बारे में था। तो सेम पहले आया था हमारा ऑनर्स में भी, लेकिन वहां पे टैक्स नहीं था, बट यहाँ पे कंपनी ने क्या करा था सर, टैक्स दे दिया था। अनलीवर्ड फर्म ये रहा थर्टी परसेंट टैक्स। तो हालांकि दोनों टाइप के क्वेश्चन कर रखे हैं, रिवीजन लेक्चर देखिए, ये क्वेश्चन मैंने करा रखा है, तो ये हमारा इसका सॉल्यूशन आ जाता है और ये हमारा केओ वैल्यू ऑफ फर्म दोनों का निकाला गया है ये। तो सर यहाँ पे तो के ई निकाला, तो हमेशा याद रखिए कि लीवर्ड अनलीवर्ड में K E is equal to K O ही माना जाता है जब हमारा होता है। इसके बाद सर हमारा एक क्वेश्चन और ऑपरेटिंग साइकिल टेन ईयर का ही क्वेश्चन आया हुआ है, नोट्स में जो था वही सेम क्वेश्चन आया हुआ है आपका ये। तो इसका सॉल्यूशन तो मैंने वीडियो में भी डाला, जित काफी सारे के तो वीडियो मिल जाएंगे, इसलिए मैं पूरा डिटेल डिस्कशन नहीं कर रहा। तो ये पूरा था बीकॉम। हाँ, इसमें डिविडेंड डिसीजन वाले कुछ पॉइंट्स रह गए हैं, उसका सॉल्यूशन मैं पीडीएफ के अंदर डाल दूंगा, वो आप देख लीजिएगा। तो होपफुली आपको ये समझ में आ गया होगा। कंटिन्यू हम आगे थ्योरी के सेक्शन के नोट्स भी मैं बना दिए हैं, नोट्स अपलोड अप, आपके अपडेट हो जाएगा बहुत जल्दी। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं हम।